15 अगस्त यानी स्वतंत्रता दिवस के मौके पर दिल्ली में लाल किले पर सैकड़ों विशेष अतिथियों को बुलाया जाता है और उनको सम्मानित किया जाता है। आपको बता दें कि इस बार भी Bihar के इकसठ दंपतियों को लाल किला पर अतिथि के तौर पर बुलाया गया है और उनको लाल किला पर सम्मानित भी किया जाएगा। लेकिन आपको बता दें कि इस बार Bihar के मोतिहारी जिले की एक महिला मुखिया इन दिनों काफी ज्यादा चर्चे में है और उनको भी विशेष अतिथि के तौर पर पीएमओ की तरफ से दिल्ली में बुलाया गया है और उनको लाल किला पर सम्मानित किया जाएगा। तो चलिए हम आपको आगे की वीडियो में विस्तार से बताते हैं कि आखिर महिला मुखिया सुनीता देवी को क्यों बुलाया जा रहा है और इनको लाल किला पर स्वतंत्रता दिवस के दिन सम्मानित क्यों किया जाएगा। आपको बता दें कि 15 अगस्त यानी स्वतंत्रता दिवस के मौके पर हर साल देश के विशेष मेहमानों को आमंत्रित किया जाता है। इस बार भी Bihar के इकसठ दंपतियों को बुलाया गया है। इसमें Bihar के मोतिहारी की महिला मुखिया भी शामिल हैं, जिसे पीएम Narendra modi दिल्ली लाल किला पर सम्मानित करेंगे। मोतिहारी की महिला मुखिया सुनीता देवी को स्वतंत्रता दिवस कार्यक्रम में भाग लेने के लिए आमंत्रित किया गया है। आपको बता दें कि इस बार 15 अगस्त को भारत अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मनाने वाला है। बताते चले कि Bihar में इकसठ दंपतियों में मोतिहारी की महिला मुखिया सुनीता देवी भी शामिल हैं। सुनीता देवी को स्वतंत्रता दिवस समारोह में भाग लेने के लिए विशेष अतिथि के रूप में आमंत्रित किया गया है। पंचायत राज विभाग के परियोजना निदेशक हिमांशु कुमार राय ने जिला पंचायती राज पदाधिकारी को इस संबंध में पत्र भेजा है। बताते चले कि सुनीता देवी जो हैं वो जिले छौड़ादानो प्रखंड के महुआवा पंचायत की मुखिया हैं। सुनीता देवी को मिले इस सम्मान से पंचायत के साथ साथ जिले के लोग भी गर्व महसूस कर रहे हैं। मुखिया सुनीता देवी ने बताया कि पंचायती राज विभाग से उनको पत्र मिला है। 15 अगस्त यानी स्वतंत्रता दिवस को दिल्ली आने के लिए कहा गया है। सुनीता देवी ने कहा कि पत्र पढ़कर मुझे बड़ी खुशी हुई कि प्रधानमंत्री ने सम्मानित करने के लिए बुलाया है। पंचायती राज विभाग से पत्र मिला है, अब 15 अगस्त को दिल्ली जाना है, जानकर काफी अच्छा लग रहा है। आपको बता दें कि सुनीता देवी को दिल्ली से आमंत्रण मिलने के बाद गांव के लोग भी काफी खुश हैं। ग्रामीण मुकेश कुमार ने बताया कि हम लोगों के लिए ये काफी प्राउड की बात है। उन्होंने बताया कि पहले इस पंचायत के बारे में लोग नहीं जानते थे, अब इसकी चर्चा हो रही है। उन्होंने बताया कि मुखिया सुनीता देवी काम में गाँव में बहुत अच्छा काम कर रही हैं, विकास के कई काम भी हुए हैं। और गांव के लोगों ने बताया कि मिडिल और प्राइमरी स्कूल में बेहतर पढ़ाई की व्यवस्था की जा रही है। मुखिया प्रधानाध्यापक और अभिभावक के साथ हमेशा संपर्क में रहती हैं। हाई स्कूल की चार दीवारी कराई गई है।
मॉडल आंगनबाड़ी केंद्र बनवाया गया है। पंचायत में जल जीवन हरियाली के साथ स्वच्छता को लेकर कई काम किए गए हैं। भारत नेपाल सीमा पर भव्य द्वार भी बनवाया गया है। बाकी बता दें कि पूरे Bihar के इकसठ दंपति को दिल्ली बुलाया गया है। इसमें नौ महिला मुखिया शामिल हैं। सभी प्रतिभागियों को 12 अगस्त को संध्या पाँच बजे राजेंद्र नगर टर्मिनल से दिल्ली जाने की व्यवस्था की गई है। वापसी के लिए 16 अगस्त को दिल्ली जंक्शन से व्यवस्था की गई है। यात्रा, आवास, भोजन सारा खर्च नीति आयोग उठाएगा। बता दें कि हर साल इसके लिए केंद्र सरकार की ओर से नाम मांगा जाता है। इसमें वैसे पुरुष या महिला का नाम भेजा जाता है जो सरकारी योजना का लाभ लेकर उस क्षेत्र में बेहतर काम किया हो। इसमें जनप्रतिनिधि भी शामिल हैं। जिला स्तर से लोगों के नामों की लिस्ट नीति आयोग को भेजी गई है। इसमें से चयन कर निमंत्रण भेजा गया है। और इस बार आपको बता दें कि Bihar के इकसठ दंपति को दिल्ली बुलाया गया है ताकि स्वतंत्रता दिवस यानी 15 अगस्त के मौके पर Bihar के इन इकसठ दंपतियों को लाल किला पर सम्मानित किया जाएगा। उनको विशेष अतिथि के तौर पर बुलाया गया और हर साल सैकड़ों विशेष अतिथियों को स्वतंत्रता दिवस के मौके पर लाल किला पर बुलाया जाता है, उनको सम्मानित किया जाता है और बुलाने वाले जो हैं वो Narendra modi होते हैं। बाकी आप Bihar से हैं तो ये खबर आपके लिए कितनी खास है और आपको कितना गर्व महसूस हो रहा है कि Bihar के इकसठ दंपतियों को स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर सम्मानित किया जाएगा। अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिलहाल वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।